कुछ लोग सपनों को अपनी लगन से हकीकत में बदल देते हैं उनको बस चाहिए ऐसा कोई जो रास्ता दिखाए मुकाम तक पहुँचने का मिलखा सिंग के हुनर को पर्खा उनके ट्रेनर गुरुदेव सिंग ने अपने ट्रेनर के दिखाए रास्ते पर भगते हुए मिलखा पूरे विश्व में मशूर हुए फ्लाइंग सिख के नाम से सेंटम लर्निंग के भी 1400 ट्रेनरों ने 12 लाग से अधिक लोगों को कुशल कामगार बना कर उनके सपने साकार किये हैं सेंटम लर्निंग 130 से अधिक स्किल सेंटर्ज और 1100 से अधिक स्कूलों की माध्यम से देश के उभरते सेक्टर्ज में सिफ स्किल ट्रेनिंग ही नहीं नौकरी भी दिला रहा है प्रते एक व्यक्ति का सपना होता है कि वो जिन्दगी में कुछ न कुछ करे उसमें कुछ आगे बढ़े अपने ममी लाडी का सपना भी पूरा गए मैं भी पंपिलरन जॉब करके यह सब कुछ प्रापत कर रही हूँ अच्छी ट्रेनिंग की इसमें तो अच्छा जों मिल गये तो हम इससे बहुत कुछ नौकर दो हजार बाइस में देश को करीब पचास करोड स्किल्ड लोगों की जरूरत होगी इसके मध्य नजर सेंटम लर्निंग में Ministry of Skill Development and Entrepreneurship MSDE और National Skill Development Corporation NSDC के साथ सेंटम ने मध्य प्रदेश और हर्याना में State of the Art Model Training Centers MTC जिन्हें प्रधानमंत्री कौशल केंद्र PMKK के कहते हैं शुरू किये जारखंड Skill Development Mission JSDM के साथ मिलकर तीन साल में 45,000 तक युवा ट्रेन किये जाएंगे पंजाब Skill Development Mission PSDM के साथ ग्रामीन और शेहरी पंजाब में 23 नन्ही 6 सेंटर स्थापित किये हर्याना Skill Development Mission HSDM के सहयोग से राज्य के 11 जिलों में 6600 व्यक्ति ट्रेन किये जाएंगे Ministry of पंजायती राज Government of Odisha और जारखंड के साथ जोड़कर पंजायती राज संस्थान के 48,000 प्रतिनिधी ट्रेन किये जाएंगे मध्यप्रदेश Council for Education and Training MAPSET के साथ 10 जिलों के 3,000 क्राइबल युवाउं और मध्यप्रदेश Council for Vocational Education and Training के साथ पूरे राज्य में 20,000 लोग ट्रेन किये जाएंगे आंध्रप्रदेश में Employment Generation and Marketing Mission EGMM के साथ मिलकर 17 जिलों के 6,000 नौजवान को ट्रेन किया जाएगा मिलखा सिंग की ही तरह अभिनव बिंद्रा ने भी अगर कोर्ड जीता तो वो इसलिए कि वो निशाने बाजी में पूरी तरह से स्किल्ड है आज हर क्षित्र में ऐसे स्किल्ड लोगों की ज़रूरत बढ़ रही है इसलिए सेंटम लर्निंग कई कॉर्पोरेट्स के साथ मिलकर उनकी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉंसिबिलिटी यानी CSR योजनाओं के अंतरगत लोगों को स्किल्ड और आत्म निर्भर बना रहा है दिल्ली NCR के एंजिनियरिंग कॉलेज के लगभग साढ़े साथ सो चात्रों को एरिसेंट की सहभागिता से ट्रेन किया जा रहा है हर्याना की स्थानिय युवाव व महिलाओं को NASCOM Foundation and Concentrics Corporation की सहभागिता से Customer Relationship Management Voice की ट्रेनिंग दिला रही है हाल ही में सेंटम ने बधर युवाओं को नित्रत्व वव्यवसाई कौशल में प्रशिक्षत करने के लिए सेंटम ग्रो इनिशिटिव प्रारम किया है ACC के साथ उसके साथ प्लांट्स के इर्द गिर्द रहने वाले करीब तीन हजार लोगों को रोजगार के लिए ट्रेनिंग दी सेंटम ने महिलाओं ने भी हर प्षेत्र में अपने बेहतरीन कौशल का प्रदर्शन दिया है मेरी कॉम का बॉक्सिंग में विश्व चैंपियन का खिताब हासिल करना इस बात को साबद करता है कि नारियां आज हर ख्षेत्र में आगे है महिला सशक्ति करण को ध्यान में रखते हुए सेंटम लर्निंग में जार खंड सरकार के महिला इवं बालविकास मंत्राले के साथ मिलकर 1374 से अधिक लड़कियों को ट्रेन किया सिलाई कोर्स में करनाटक के पांच गाउं में भारतिय नाभकिय उर्जा निगम की सहायता से सेंटम महिलाओं को स्किल्ड वसशक्त बना रहा है आंद्र प्रदेश में मैपमा कारिक्रम के तहट महिलाओं को कंप्यूटर शिक्षा में दक्ष बनाया सेंटम लर्निंग के जरिये प्रशिक्षन हासिल कर ये महिलाएं अब अलग-अलग सेक्टर्स में अपना योगदान दे रही है सेंटम लर्निंग आज मौजूद है 15 देशों में और साणहे 300 से अधिक क्लाइंट्स को ट्रेनिंग सिल्यूशन देती आ रही है अपनी 11 सालों के सफर में सेंटम लर्निंग के कारियों को काफी सराहना मिली है इसलिए जब भी देश को बदलने बारों का जिक्र होगा तो उसमें सेंटम लर्निंग का नाम अवश्य लिया जाएगा है